हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं literary terms को। इसका दूसरा नाम figure of speech भी है और इसको हम poetic devices या फिर literary devices भी कहते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट literary terms जो आपको पता होनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों फर्स्ट literary term है alliteration. Alliteration दोस्तों दो या दो से ज्यादा consonant की साउंड जब रिपीट होती है किसी सेंटेंस की स्टार्टिंग में तो इस रिपीटेड साउंड को हम कहते हैं alliteration. और दोस्तों हम alliteration को हेड राइम और इनिशियल राइम भी बोलते हैं, यानी स्टार्टिंग में आ, आने वाला कोई भी consonant के साउंड को हम हेड या, या इनिशियल भी कहते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि हम्बल हाउस, तो इसमें एच consonant है और ये स्टार्टिंग में आया हुआ है तो हा हा से साउंड आ रही है, तो ये एग्जाम्पल हो गया alliteration का। सिमिलरली सेकंड एग्जाम्पल में भी Peter Piper picked a pack of pickled peppers, इसमें पी पी का, इसमें पा का साउंड आ रहा है और स्टार्टिंग consonant हमारा पी है, तो इसलिए ये alliteration होगा। थर्ड में भी सेम ही कॉन्सेप्ट है, पोटेंशियल पावर प्ले, यानी पी consonant आ रहा है at the beginning of the sentence और पा की साउंड आ रही है, तो ये alliteration है। सेकंड literary term है दोस्तों हमारा consonance. दोस्तों consonance दो या दो से ज्यादा कॉन्सोनेंट्स का रिपीटिशन है, खासकर इसमें रिपीटेशन, रिपीटेशन होता है दोस्तों एंड, एंड के कॉन्सोनेंट्स में, और इसमें वॉवेल्स भी अलग-अलग, अलग-अलग भी हो सकते हैं और सेम भी हो सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं स्पेल्ड एंड स्कैल्ड। दोस्तों इसमें लास्ट का जो हमारा consonant है वो डा का साउंड आ रहा है, स्पेल्ड और स्कैल्ड, तो डा साउंड आ रहा है और इसमें हमारे वॉवेल भी चेंज हो रहे हैं, ई है स्पेल्ड में और वहां पे ए है। सिमिलरली सेंट एंड वेंट, तो टा का साउंड आ रहा है एट लास्ट consonant में, टी टी में, तो यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए वॉवेल सेम है, सेंट और सेंट और वेंट का वॉवेल सेम है, ई और E. Similarly dawn goes down, तो डॉन ना और डाउन का भी जो साउंड है लास्ट consonant का वो ना है, तो सेम हो गया, consonance हो गया, और इसमें दोस्तों हमारा जो वॉवेल है वो भी चेंज हो रहा है, तो डॉन में ए है और डाउन में ओ है। ठीक है, तो सारे के सारे आप ऐसे पढ़ सकते हैं इसको और समझ सकते हैं बेटर। दोस्तों थर्ड हमारा literary term है वो है assonance. Assonance एक सिमिलर वॉवेल के साउंड के रिपीटेशन को हम कहते हैं, एक सिमिलर वॉवेल की साउंड के साउंड के रिपीटेशन को। जैसे एग्जांपल आप देख रहे हैं, the rain in the Spain falls mainly on the plain. अब आप इसमें देख सकते हैं कि रेन में ए आई है, स्पेन में ए आई है, मेनली में ए आई है और प्लेन में ए आई है, तो यानी इन सब का, इन सब वॉवेल्स का साउंड बार बार रिपीट हो रहा है एक सेंटेंस में, तो ये assonance का एग्जाम्पल है। Similarly hear the mellow wedding bells, तो इसमें मेलो में ई रिपीट हो रहा है और वेडिंग में ई रिपीट हो रहा है और बेल्स में भी ई रिपीट हो रहा है, और साउंड भी इन दोनों की सेम ही है, मेलो, वेडिंग और बेल्स, तो it's a example of assonance.
तो ए ए रिपीट हो रहा है उसमें, तो ये assonance के एग्जाम्पल हो गए। थर्ड में देखते हैं when he was nearly thirteen, तो इसमें ही, नियरली और थर्टीन में ई हमारा वॉवल रिपीट हो रहा है, तो ही, नी और टी, तो ऑब्वियसली ये साउंड सेम है, ई का साउंड आ रहा है, तो ये हमारा assonance हो गया। सिमिलरली फोर्थ में भी O Romeo, Romeo wherefore art thou Romeo, तो इसमें भी अगेन ओ ओ का साउंड रिपीट हो रहा है हमारा, ओ इज अ वॉवल, तो ये assonance है। फोर्थ literary terms है दोस्तों हमारा ambiguity. दोस्तों ambiguity का मतलब बेसिकली होता है कंफ्यूजन होना या फिर किसी बात पे संशय होना, उसको हम ambiguity कहते हैं। दोस्तों ambiguity का एक, एक ऐसी literary term है जिसमें किसी फ्रेज स्टेटमेंट को पढ़ के उसका मीनिंग नहीं निकाला जा सकता, यानी उसको समझना मुश्किल है, कुछ ना कुछ कंफ्यूजन उसमें दोस्तों रहता ही है और ये काफी अनसर्टेन होता है। दोस्तों लिट-, literature में इसका बेसिकली काम है, कॉमेडी में काम होता है कोई ना कोई कंफ्यूजन क्रिएट करना, ताकि जो है, ताकि जो रीडर्स हैं या फिर प्ले देखने वाले लोग हैं उन, उनको जो है काफी इंटरेस्ट आ सके प्ले में या फिर रीडिंग में। जैसे कि एग्जांपल इसमें I shot an elephant in my pyjamas. अभी देख रहे हैं आप इसमें बहुत, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि भाई आप जो है हाथी कैसे मार सकते हैं पजामा में, तो ये एग्जाम्पल है ambiguity का। और, तो, और दोस्तों सेकेंड एग्जाम्पल एक वैसा एग्जाम्पल है जहां पर आप इसको सेंटेंस में यूज कर सकते हैं ambiguity as a word. This is the first step towards clarifying things but there are still many ambiguities. तो यहाँ पे ambiguity का मतलब है यहाँ पे कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है और बहुत सारा कंफ्यूजन अब भी बाकी है फर्स्ट स्टेप के बाद भी। फिफ्थ literary terms है दोस्तों हमारी anaphora. Anaphora दोस्तों एक ऐसा रिपीटेड वर्ड या फ्रेज होता है जो कि यूज होता है बिगिनिंग ऑफ सेंटेंस में, यानी किसी वाक्य की शुरुआत में। तो यानी ये किसी, किसी सेंटेंस की स्टार्टिंग में यूज होता है, जैसे कि in every cry of every man, तो in every cry of again यहाँ रिपीट हो रहा है, इन एवरी इन्फेंट्स क्राई, अब यहाँ पे इन एवरी अगेन रिपीट हो रहा है, और in the third line also in every voice in every man, तो यहाँ पे फिर दोबारा इन एवरी रिपीट हो रहा है। तो बार बार उन रिपीटेशन ऑफ वर्ड का जो स्टार्टिंग में यूज हो रहे हैं उनको हम anaphora कहते हैं in the successful clauses. Successful clause भी हो सकता है या फिर कोई सेंटेंस भी हो सकता है इन एन एग्जाम्पल। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा literary term, वो है allusion. Allusion का मतलब होता है दोस्तों किसी चीज या बात का संकेत देना या फिर, या फिर फोरकास्ट करना, allusion करना, एल्यूड करना। इसका दो-, दोस्तों सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है the allusion to this made no impression whatever upon Solomon, यानी कोई भी ऐसा संकेत आपने दिया लेकिन उससे सोलोमन को कोई फर्क नहीं पड़ा। और ये दोस्तों लिखा था एंटोन चेखव ने अपनी लिटरेचर टेक्स्ट में। इसको दोस्तों हम एक सेंटेंस में भी यूज कर सकते हैं allusion एज अ वर्ड को। इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं, did you catch that illusion, Did you catch that allusion, यानी यानी तुम्हें कोई ना कोई संकेत दिखाई दिया। He caught the allusion in her glance, उसको कोई ना कोई अब जो है ग्लांस में, यानी ग्लांस का मतलब होता है दोस्तों एक तरह से नजर होना, तो उस नजर में उसको कोई ना कोई जो है allusion दिखाई दिया या फिर संकेत दिखाई दिया किसी ना किसी के होने का, उसको हम allusion कहते हैं। सेवेंथ है दोस्तों allegory. Allegory दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट literary term है लिटरेचर के पर्सपेक्टिव में। Allegory दोस्तों एक तरह का नैरेटिव या इसको हम कथा भी कह सकते हैं, जिसमें कैरेक्टर्स कोई प्लेस या कोई इवेंट का एक बहुत बड़ा मैसेज डिलीवर करते हैं, यानी किसी प्लेस इवेंट का बहुत बड़ा मैसेज डिलीवर करते हैं allegory. और वो किसके लिए करते हैं, कोई ना कोई रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को या फिर उसके अकरेंस के आने के बारे में हमें बताता है। ठीक है, तो इसका बेस्ट एग्जांपल है दोस्तों, अगर आपने पढ़ी होगी एनिमल फार्म जो लिखी है जॉर्ज ऑरवेल ने, और फेरी क्वीन जो लिखी है एडमंड स्पेंसर ने। तो बेसिकली दोस्तों allegory होता है एक narrative form of text. Next हमारा है दोस्तों fable. दोस्तों fable को एपिलॉग भी कहते हैं। ये भी दोस्तों एक शॉर्ट नैरेटिव होता है, यानी कथा, और दोनों प्रोज और वर्ड्स में हम इसको यूज कर सकते हैं, प्रोज में भी यूज कर सकते हैं और वर्ड्स में भी यूज कर सकते हैं। इसमें दोस्तों नैरेटर या कोई एक कैरेक्टर एंड में मॉरल बताता है। ये तो बहुत ईजी है आपके लिए समझना। एग्जाम्पल्स देखिए, the lion and the mouse की जो स्टोरी है उसमें मॉरल क्या मिलता है हमें लास्ट में, कि a kindness is never wasted. तो ये fable के एग्जाम्पल है। Similarly the tortoise and the hare की हमने स्टोरी बहुत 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 बचपन से ही पढ़ी है। इसका मॉरल में क्या पढ़ा है, slow and steady wins the race. तो ये एग्जाम्पल है दोस्तों fable का। ओके, नाइन्थ literary terms है दोस्तों parable. Parable दोस्तों fable की तरह ही सेम होती है, ये भी एक शॉर्ट नैरेटिव है, ये दोनों प्रोज और वर्ड्स में यूज हो सकती है। दोस्तों fable में हम प्लांट्स, एनिमल्स, ऑब्जेक्ट्स और फोर्सेस ऑफ नेचर को कैरेक्टर मानते हैं, पर parable में दोस्तों हम ह्यूमन कैरेक्टर्स ही शामिल करते हैं। ठीक है, तो इसमें ह्यूमन कैरेक्टर्स हमारे मेन होते हैं, जैसे कि एग्जांपल गुड सैमेरिटन। तो दोस्तों सैमेरिटन का मतलब होता है कोई ना कोई हेल्पफुल पर्सन, कोई हेल्पफुल पर्सन। तो इसमें एक स्टोरी मैं बताता हूँ आपको। A man travelling along the road is beaten and left for dead, यानी एक, एक आदमी को मारा गया रोड पर और उसे, और उसे मरने के लिए छोड़ दिया गया। A priest and Levite pass him doing nothing, but then a Samaritan comes and help the man. अब यानी Samaritan आता है और उसकी हेल्प करता है उस आदमी की। तो Samaritans and Jews were generally enemies at the time. उस टाइम पे Samaritan और Jews दोस्तों बहुत ज्यादा अपने दुश्मन होते थे उस टाइम पे। And thus this parable is meant to illustrate the importance of showing compassion to everyone, even a sworn enemy. तो दोस्तों इसमें Samaritan जो उसकी हेल्प करता है, ये parable जो बनाई गई थी द गुड सैमेरिटन के नाम से, ये ये हमें शो करती है एक कंपैशन ये दूसरे की तरफ और ब्रदरहुड, चाहे वो आपका एनिमी ही क्यों ना हो, मगर आपको उसकी हेल्प करनी चाहिए कैसी भी सिचुएशन में। दोस्तों लास्ट है हमारा affective fallacy. दोस्तों affective fallacy एक एसे पब्लिश हुआ था 1946 में, जहां डब्ल्यू के विमसेट और मुनरोय सी बर्ड्सली ने affective fallacy को डिफाइन किया था कि, कि affective fallacy एक तरह की जजमेंट एरर होता है, यानी क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज किया था इन्होंने, होता है जहां पर हम गलत जज करते हैं किसी टेक्स्ट को रीडर के इमोशनल इफेक्ट्स या उसकी फीलिंग्स को देख के। तो दोस्तों ये affective fallacy एक लिटरेरी क्रिटिसिज्म है जहां पे हम जो है रीडर के इमोशनल इफेक्ट्स को देख के उसको जज करते हैं, मगर ये जो है तरीका गलत है। तो आप, ये था affective fallacy. दोस्तों I think आपको वीडियो समझ में आई होगी। Thanks for watching.